आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर UPA के अंदर ही सीटों पर घमासान नहीं, बल्कि NDA के अंदर खाने भी खलबली मची हुई है। यह खलबली लोकसभा सीट के बंटवारे पर बीजेपी की खामोशी से आजसू के बगावती तेवर को लेकर है। आजसू ने रांची, हजारीबाग और गिरिडीह से चुनाव लड़ने की तैयारी पूरी कर ली है। आजसू का मानना है कि NDA का गठबंधन बगैर उसकी हिस्सेदारी तय किए संभव नहीं। इस बार के लोकसभा चुनाव में आजसू हर हाल में चुनाव लड़ने का दम भरते हुए बीजेपी की परेशानी को बढ़ा रहा है।
हम चुनाव लड़ेंगे। और ये भी मैं बता दूँ राजेश जी आपको कि हमने इस बार ठाना है कि हर एट एनी कॉस्ट हम इस तरह की तैयारी कर रहे हैं कि हर हाल में इस बार यहाँ से आजसू पार्टी का सांसद जाएगा दिल्ली। तो जब हम पूरे तौर पर अपने टास्क को पूरा कर लेंगे तब तो हम अपने आप को अंतिम लेंगे कि हम पार्टी किस स्तर पर जा चुकी है, हमको लड़ना तीनों जगह पर चाहिए या एक जगह पर लड़ना चाहिए, इसका हम तय करेंगे बाद में। अभी देखिए सारी चीज़ें हैं, अभी बहुत सारे चीज़ पाइपलाइन में है, संभावना है कि हम जो है ना इसका तय तो करेगी संसदीय बोर्ड।
झारखंड में बीजेपी लोकसभा सीट के बंटवारे पर खामोश है। उसकी खामोशी की वजह आजसू की दावेदारी और अपने सीटिंग सीट को किसी भी सूरत पर नहीं छोड़ने को लेकर है। दरअसल झारखंड की 14 में से 12 सीट पर इस वक्त बीजेपी का कब्जा है। बाकी बचे दो लोकसभा सीट दुमका और राजमहल जेएमएम की झोली में है। इन दोनों सीट पर आजसू की पकड़ बेहद ही कमजोर है। ऐसे में आजसू को NDA का हिस्सा बनाए रखने के लिए बीजेपी को अपनी सीटिंग सीट का त्याग करना होगा, जो इस वक्त दूर दूर तक नहीं दिखता। शायद यही वजह है कि बीजेपी केंद्रीय नेतृत्व के पाले में गेंद डालकर खुद बच रही है।
निश्चित रूप से मानते हैं हम कि NDA घटक दल में आजसू भी शामिल है, आजसू स्वतंत्र पार्टी भी है, उसके अपने वैचारिक आधार है, उनकी अपनी कार्यपत्ति है, उनके अपना व्यवस्था है। निश्चित रूप से हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व गठबंधन के साथ ही दल के साथ बैठ करके आने वाले समय में विचार विमर्श करके और उस पर बातचीत करेंगे।
विपक्षी गठबंधन की प्रबल संभावना के बीच बीजेपी को अपना इतिहास दोहराने के लिए आजसू का साथ जरूरी है। बीजेपी से आजसू की दूरी महागठबंधन को न सिर्फ लोकसभा चुनाव में फायदा पहुँचा सकती है, बल्कि ऐसा हुआ तो आगामी विधानसभा चुनाव में भी बीजेपी को इसका नुकसान उठाना पड़ सकता है। रांची से News11 के लिए कैमरामैन हेमंत के साथ अविनाश कुमार।